सस्क्राइबर मेनेजमेंट सिस्टम, केबील SMS, मैसेज मेनिया और प्ले आउट के लिए हुआई नेट सेटर की सेटिंग देखेंगे हुआई नेट सेटर की सेटिंग करने के लिए कंप्यूटर के स्टार्ट में जाकर के आपको पर्सनल इंटरनेट डिवाईज जो भी आपने लगाई है हुआई की उसके आप्शन में जाना पड़ेगा ये इस तरह की device आपको अपने computer के port में लगाना होगा USB port में लगाना होगा इसके बाद आप जैसे ही device लगाएंगे सबसे पहले आपको network चक करना है कि वो network पूरा आ रहा है कि नहीं क्योंकि जब network पूरा आएगा ये device तभी काम करेगी network पूरा देखने के बाद आपको इस device के tools option में tools के option segment में जाना है option segment में जाके आपको सबसे पहले network में जाना है network में जाने के बाद network type का एक option आता है जिसमें जाकर आपको gsm only करना है ये gsm sim ही आपको लगाना है इसमें और इसमें gsm only को ही support करना है GSM Only लगाने के बाद आपको Apply पे टिक करना है Apply पे टिक करने के बाद आपको इस Option से Apply करने के बाद आपको OK करके इस Option से बहार आना है Apply करने के बाद आपको Fill Tools के Option में जाना है और Diagnosis के Option में जा करके आपको यहाँ पर Application Port देखना होगा Application port com46 है और यही आपको अपने software की setting में भी जाकर करना होगा Software की setting में जाकर के इसको setting करना कमपल सरी है यह com46 यहाँ पर application port दिखा रहा है जो आप screen पर देख रहे हैं इसके बाद आपको इसे cancel कर देना है और यहाँ से आपको इसको close कर देना है इस चीज़ का ध्यान रहे कि यह proper पूरी तरीके से close होना चाहिए आप अपने computer के task barg में जाकर के भी इसको देख सकते हैं कि क्या यह proper तरीके से close हुआ है कि नहीं अगर close नहीं हुआ है तो उसको आप right click करके पूरी तरीके से quit कर दें